तो hey guys welcome back to the channel and welcome back to my new video तो guys मैं video बहुत दिनों के बाद बना रहा हूं क्योंकि मैं guys school में गया हुआ था जवार नोदिया भी धियाले और guys महाँ पर phone allowed नहीं है तो इसलिए मैं आपके साथ contact में रहा पाया इसलिए very very sorry guys लेकिन guys आज मैं video बना रहा हूं और बहुत दिनों के बाद बना रहा हूं और मैंने smart watch मंगाई थी noise की तो guys मैं उसको यह आपको आज unboxing दिखाऊंगा और first impression भी मैं आपको दिखाऊंगा तो guys चलते हैं और वो रख्यों ही मेरी watch तो आपको में टेबल पर लेकी चलता हूं तो guys यह थी जो मिंद्रा से मैंने अभी दो गिंग पहले order की थी smart watch और इस तरीके से इसकी packing आई है आप देख सकते हो चलो जो इसको भी हम खूलते हैं और उसके बाद देखने से अंदर से क्या निकलता है तो guys यह में अभी खोल लिए इसके अंदर देखते हैं इसके अंदर से खली हो गई इसके अंदर से एक bill निकला है guys एरह इसको साइड में रख देते हैं और यह प्लेयन पेपर और गाइज एक छोटा सा बॉक्स निकला है प्यारा सा इसमें पनने से निकलिया यह यह नॉइस की कलर फिट कैलिबर है यह आप देख भी सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है और यह मैंने ब्लैक कलर में मंगा यह मैंटल तो इसको अब भी हम खोलते हैं फिटनेस स्मार्ट बॉच चाहिए डिजायली निडिया और गाइज इसके अंदर पिछी तरफ हाइलाइट भी टाल रखे है इन्होंने आप देख सकते हो यहाँ पर यह देखे गाइज यह 1.69 TFT टॉच स्क्रीन पैनल है इसका बॉड़ी त इसके अंदर 60 Sport Mode है जो कि बहुत अच्छा है इस प्राइस में आपको 60 Sport Mode को इसी में भी स्मार्ट बॉच में नहीं मिलेगा और 15 दिन का पैंटरी लाइफ है इसका जो कंपनी क्लेम कर दिया लेकिन अब हम इसको ट्राय करेंगे तो जब यह पता लगेगा और IP 68 है तो इसको अब हम खोलते हैं तो गाइस जैसे कि आपने देखा हमने मींतरा की जो पैकिंग आई हुई थी उससे हमने इसको निकाल लिया है बॉक्स को और उसके अंदर यह बॉक्स निकला है ब्लैक का अच्छाजा जो इसके अंदर नॉइस कलर फिट कैलिपर स्मार्ट वोच तो इसक पुरूरियमी आप इसको किसी भी सार्ब से खोल सकते हो तो मैं कटर आइसे खोल रहा हूं बंभी निकल इन निकल गी है आप इसको पगंड़ने का दें रखा है एहन पे इसको आप इक इसमें वारंटि कार्ड या तो आप इसको जरूर एक साल किसाल वारांटी मिल दिया तो प्यार किसे स्मार्ट वोच थी किस तरी के से होता है तो आप वीडियो में बने रही हमारे सार एक तो आप इसको पढ़के भी और यहां को बदाऊंगा तो आप इसको पढ़के भी और यहां को बदाऊंगा तो आप उससे बहुत अच्छी दिल्केसे कर सकते हो तो गाइस चलिए मैं आपको प्यर करके दिखाता हूं तो गाइस यह इसके बॉक्स था जो इससे निकाल लिया और इसके ओपन करने के लिए आप जो इसमें क्रॉन को आप दबाके रखो और यहां को वहलका से वाइब्रेशन होगा और यह खुल जाएगी तो गाइस यहां पर आपको प्यर करने पड़ेगी आपको प्यर विद एप और इसके लिए आपको एक जिवोन से भी आपको मुबाइल से पेर करने है उससे आप कर सकते हो तो गाइस यह मेरे पास मुबाइल है जिससे मैं पेर करूँगा और यह और चीज मैं आपको बता दूं इसे pair करने के लिए आपको अपने mobile में एक app डाउनलोड करने पड़ेगी noisefit के नाम से मैं उसकी description में link डाल दूँगा आप वहाँ से कर सकते हूँ या प्ले स्टोर से या के कर सकते हूँ तो इसको आप app को खोल लोगे इस तरहे से और यहां पर pair device आएगा pair आप कर सकते हूँ इसमें QR code इसके करोगे आप तो QR code पर हाथ लगा के और यह आप इस तरहे से इसको pair कर सकते हूँ यह देखिए गाई प्लीज वेट आ रहा है अभी यह टिक कर लोगे आप और यह आपका pair हो जाएगा start using यह आपकी watch start हो चुकी है यहां से आप देख सकते हो यह देखिए गाई इसमें इधर को आप slide को रोके तो activity आ लिया है भी हमने activity कुछ की ही नहीं तो वो कैसे आएगी heart rate है और ट्रैस मोरेटिंग breathe music और यह गाई इधर इसमें चोटी से flashlight दे रखिए है और गाई इसमें यह और भी चीज़े दे रखिए है आप उसको भी देख सकते हो सेटिंग में जाएंगे आप तो brightness vibration विरेस्ट wake up बहुत सारी इसमें अलग-अलग feature आपको दे रखिए है तो इस तरीगे से थिया guys यह और इसमें आपको डेट सो से भी जादा 150 से भी जादा watch faces मिलेंगे कैसे यह भी आपको दिख रहा है brightness काफी अच्छी लग रही है मुझे और UI भी बहुत स्मूथ चल रहा है तो guys यही था इसकी जो डिस्प्ले है वो 1.69 की डिस्प्ले है तो मैं इसकी guys एक और वीडियो बनाऊगा बात में जब मैं इसको 6-7 दिन यूज कर लूँगा तो guys यही थी इस वीडियो में तो आपको अगर watch अच्छी लगी होगी तो please इस वीडियो को like, share और guys subscribe करना और मैं वीडियो आगे ऐसे ही बनाते रहूँगा तो guys thank you very much bye bye